इतनी दूर क्या बात है?
So hello everyone, previous में हमने ODE के बारे में थोड़ा बहुत देखा था कि ODE क्या होती है और इसकी ऑर्डर और डिग्री के बारे में बात किया था। ओके, सो इस सेशन में हम लोग एक ODE के बारे में बात करेंगे जो कि लीनियर ऑर्डिनरी Differential Equation है आपका, लीनियर ODE। ठीक है, तो इसमें आपका एक होमोजीनियस केस हो जाता है, एक नॉन होमोजीनियस केस हो जाता है। तो इस सेशन में हम लोग दोनों का सॉल्यूशन देखेंगे क्योंकि इससे आपका काफ़ी बार क्वेश्चन पूछता है ये नेट, GATE, SET सभी से लगभग इसमें क्वेश्चन पूछता है और ये आप इसको इम्पोर्टेंट टॉपिक बोल सकते हैं, यहाँ से लगभग क्वेश्चन आता है आपका। ठीक है, ओके, सो लेट्स स्टार्ट। सो सबसे पहले हमें ये देखना है कि लीनियर ODE होता क्या है। ठीक है, ओके, सो पिछले क्लास में हमने देखा था कि एक ऑर्डिनरी Differential Equation थे, उसका कुछ ऑर्डर हो रहा था, कुछ डिग्री हो रहा था। ठीक है, ओके, सो एक ODE है, आपको एक ऑर्डिनरी Differential Equation दे रखी है, उसको हम बोलेंगे is said to be linear. अब कब उसको लीनियर कहेंगे? अगर उसका जो डिग्री है वो आपका वन होता है, ठीक है, डिग्री वन होता है, और सेकंड है डिपेंडेंट वेरिएबल और डेरिवेटिव्स का, डिपेंडेंट वेरिएबल्स एंड डेरिवेटिव्स, इनका आपको प्रोडक्ट नहीं होना चाहिए, प्रोडक्ट नहीं आना चाहिए। ठीक है, अगर आपके पास एक ऑर्डिनरी Differential Equation दे रखी है, उसकी डिग्री वन है और वेरिएबल्स जो डिपेंडेंट वेरिएबल है और डेरिवेटिव है, इनका प्रोडक्ट नहीं आ रहा है, ठीक है, तो उस ऑर्डिनरी Differential Equation को हम लीनियर बोलते हैं, और जिसमें ये कंडीशन नहीं होल्ड होता है उसको नॉन लीनियर बोल देते हैं। ठीक है, एक एग्जाम्पल से हम लोग देखते हैं। तो जैसे हम लेते हैं डी टू वाई अपॉन में डी एक्स, कुछ इसके आगे लगा सकते cos x plus x cube d y by d x plus x y equal to zero. तो अब यहाँ पे सबसे पहला कंडीशन डिग्री आपका वन होना चाहिए। ओके, तो डिग्री हमारा होता है जो हाईएस्ट आपका ऑर्डर होता है उसका पावर, तो यहाँ पे हाईएस्ट ऑर्डर डेरिवेटिव जो है हमारे पास टू है और इसका पावर वन है। ओके, सो फर्स्ट कंडीशन हमारी फुलफिल हो गई। सेकंड बोल रहा है कि इसमें जो डिपेंडेंट वेरिएबल है और डेरिवेटिव उनका प्रोडक्ट नहीं आना चाहिए। तो डिपेंडेंट यहाँ पे कौन सा हुआ, y आपका डिपेंडेंट हो गया और x जो है वो इंडिपेंडेंट हो गया। ठीक है, तो देखिए डेरिवेटिव के साथ में यहाँ पे आपका ये तो आपका इंडिपेंडेंट है, सो इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। D y by d x के साथ भी आपका इंडिपेंडेंट वेरिएबल आ रहा है तो यहाँ पे भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। और यहाँ पे अगर आपका डिपेंडेंट वेरिएबल आ रहा है तो इसके प्रोडक्ट में आपका डेरिवेटिव नहीं आ रहा है। ओके, सो आपका सेकंड कंडीशन भी यहाँ पे फुलफिल हो गया। तो ये वाला जो आपका ऑर्डिनरी Differential Equation हो गया, ये आपका हो गया लीनियर ODE, ठीक है, linear ordinary Differential Equation. Okay, एक एग्जाम्पल हम लोग नॉन लीनियर का भी देख लेते हैं। नॉन लीनियर का जैसे आपने देख लिया, कुछ ले लीजिए, d two y upon d x square plus two कुछ two y d y by d x plus equal to zero, ठीक है। तो अब यहाँ पे आ, सबसे पहले डिग्री वन होना चाहिए लीनियर के लिए अगर हम चेक करते हैं, ठीक है, डिग्री तो वन है आपका, बट यहाँ पे देखिए d y by d x के साथ में आपका किसका प्रोडक्ट आ गया है, आपका डिपेंडेंट वेरिएबल का, ठीक है। तो ये वाली आपकी कंडीशन होल्ड नहीं हो रही है, इसलिए ये वाला जो आपका ODE आ गया ये आपका नॉन लीनियर हो गया, नॉन लीनियर ODE, ठीक है। तो यहाँ से आप चेक कर सकते हैं कौन सा आपको जो ऑर्डिनरी Differential Equation दिया है वो लीनियर है, कौन सा नॉन लीनियर है, क्योंकि अगर हम मतलब डिफ्रेंशिएट ही नहीं कर पाएँगे कि लीनियर कौन सा है और नॉन लीनियर कौन सा है, तो फिर हम सॉल्यूशन कैसे करेंगे, क्योंकि लीनियर का सॉल्यूशन जो होता है वो अलग होता है, नॉन लीनियर का आपका अलग मेथड से निकलेगा, ठीक है। ओके, चलिए अब हम देखते हैं कि अगर आपके पास लीनियर ODE होता है तो उसका सॉल्यूशन कैसे करते हैं, ठीक है। Okay, so let me rub this. Okay, so हम पढ़ेंगे लीनियर ODE, ठीक है। तो हम जो सॉल्यूशन पढ़ने वाले हैं वो linear ordinary Differential Equation with constant coefficient, constant coefficient, ठीक है। कांस्टेंट कोफिशिएंट्स का मतलब है कि जो डेरिवेटिव के साथ साथ आपके जो कोफिशिएंट्स आएँगे वो कांस्टेंट होंगे आपके, ठीक है। सो इसको हम एक अगर nth order linear Differential Equation हम लिखें, nth order Differential Equation, तो वो हम सिंपली कैसे लिख सकते हैं, ए नोट या इसको ए एन बोल दीजिए, nth derivative plus n minus one derivative plus dot dot इस टाइप से चलता जाएगा और लास्ट में a naught y equal to something function of x. Okay, ये एक जर्नल फॉर्म इसको बोल सकते हैं। ये आपका nth order Differential Equation हो गया। अब इसमें आप n equal to one put करते हैं, टू पुट करते हैं, उसके अकॉर्डिंग आपका ये सेकेंड ऑर्डर, थर्ड ऑर्डर इस टाइप से Linear Differential Equation हो जाएगा। ठीक है, ओके। सो यहाँ पे देखिए ये a n, a n minus a naught, ये जो है आपके कॉन्स्टेंट्स हैं। सो ये आपका लीनियर ODE हो गया विद constant coefficients. ठीक है, ओके। अब यहाँ पे दो केस आपके पास आएगा, एफ एक्स या तो जीरो होगा या फिर एफ एक्स आपका नॉन जीरो हो जाएगा। ओके, तो जिस केस में आपके पास एफ एक्स जीरो हो गया वो आपका हो गया होमोजीनियस, और जहाँ पे नॉन जीरो हो गया वो आपका नॉन होमोजीनियस हो गया। ठीक है, तो अब इन दोनों के सॉल्यूशंस में थोड़ा थोड़ा डिफरेंस आएगा। तो जैसे अगर आपका ये आपके पास गिवन ऑर्डिनरी Differential Equation है तो इसका जैसे अगर y कोई सॉल्यूशन हो रहा है, ठीक है, तो ये आपका सॉल्यूशन होगा y c plus y p। अब यहाँ पे y c और y p क्या है, तो y c जो होता है आपका कॉम्प्लीमेंट्री सॉल्यूशन होता है और p होता है Particular Integral होता है। ठीक है, y c को आपको बोलते हैं कम्प्लीमेंट्री फंक्शन या कम्प्लीमेंट्री सॉल्यूशन, और वाई पी आपका होता है Particular Integral, Particular Integral. ठीक है, अब जैसे कई बार आपके NET, GATE, SET और बहुत सारे पी एस सीज वगैरह में डायरेक्ट आपसे Particular Integral निकलवा लेते हैं, आपको एक ODE दे देता है और फिर वहाँ से बोलेगा कि आप इसका Particular Integral बताएँ, यहीं तक पूछ लेता है। कई बार आपसे नॉन होमोजीनियस आपको दे देगा, फिर वहाँ से बोलेगा कि आप इसका सॉल्यूशन बताइए, तो कम्प्लीमेंट्री फंक्शन आपको पहले निकालना पड़ेगा, फिर Particular Integral निकालना पड़ेगा। ठीक है, तो पहले हम होमोजीनियस का निकालते हैं, उसके बाद हम नॉन होमोजीनियस का देखेंगे। Particular Integral निकालने के बहुत सारे मेथड्स होते हैं, डिफरेंट डिफरेंट फंक्शंस का Particular Integral डिफरेंट तरीके से निकलता है, तो उसको हम देखेंगे। सो, सबसे पहले हम होमोजीनियस का सॉल्यूशन देख लेते हैं। ओके, सो फर्स्ट, तो इसके लिए बहुत सिंपल सॉल्यूशन होता है जो आपके पास लीनियर ODE होता है विद constant coefficient. सिंपली कुछ नहीं करना है, आप क्या करिए यहाँ पे जो d n upon d by d x है आपका, उसको कुछ, जो डी बाई डी एक्स है इसको आप कुछ कैपिटल डी मान लीजिए, ठीक है। इसी टाइप से आपका जो d two upon d x square है इसको कैपिटल डी स्क्वायर मान लीजिए। इसी टाइप से हमने लेट कर लिया, ठीक है, लेट दिस। सो यहाँ से डी एन और डी एक्स एन हो जाएगा आपका capital D to the power n. Okay, अब इसमें एक बार पुट करो तो आपका ये हो जाएगा a n d n plus a n minus d n minus one dot dot plus a naught, और वाई को आप इधर ले लीजिए इक्वल टू एफ एक्स, ठीक है। ओके, सो अब आपने इसको इस फॉर्म में कन्वर्ट कर दिया। अब सिंपली आप इसकी एक ऑक्सिलरी ऑक्सिलरी इक्वेशन होता है वो लिख लीजिए, और उसके बाद कुछ नहीं करना है, सिर्फ जो आप नॉर्मली जैसे क्वाड्रेटिक इक्वेशन या क्यूबिक इक्वेशन को जैसे सॉल्व करते हैं वैसे सॉल्व करके हमें रूट फाइंड आउट करने हैं। और जैसे आपके रूट होंगे, जैसे कॉम्प्लेक्स आ रहा है या फिर रियल आ रहा है, उसके अकॉर्डिंग आपको सॉल्यूशन हो जाएगा और कुछ भी नहीं करना है, ठीक है। तो इसका जैसे ऑक्सिलरी जो इक्वेशन होगा, ऑक्सिलरी जो इक्वेशन होगा वो आप इसको कुछ डी की जगह एक्स कर सकते हैं, डी की जगह लेमडा कर सकते हैं, कुछ भी कर सकते हैं, एक एक वेरिएबल में आप इसको लिख लीजिए, ठीक है। या फिर सिंपली यहीं से भी निकाल सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। तो फॉर सिंप्लिसिटी मैं एक्स के साथ ले ले रही हूँ, a n x n plus a n minus one x n minus one plus a naught, ठीक है, इक्वल टू, और अब यहाँ पे हम होमोजीनियस का देख रहे थे तो मैं एफ एक्स को यहाँ पे जीरो मान के चल रही हूँ, ठीक है। ओके, सो ये ऑक्सिलरी इक्वेशन हो गया। अब ये आपका हो गया एक पॉलिनोमियल होगा इन वन वेरिएबल। तो इसको अब आप ये जितने भी डिग्री, जैसे वन डिग्री का है, लीनियर है या क्वाड्रेटिक है या क्यूबिक है, उसके अकॉर्डिंग आपको सोल्यूशन फाइंड आउट करना आता है, वहाँ से आप सोल्यूशन फाइंड आउट कर सकते हैं, ठीक है। ओके, यहाँ तक हमने सोल्यूशन फाइंड आउट कर लिया। अब हम क्या करेंगे, सपोज कीजिए कि यहाँ पे एक सेकेंड मैं इसको रब कर देती हूँ ऊपर से। अब हम यहाँ पे कंडीशंस देखेंगे कि आपके पास आपने इसका आप जो इक्वेशन था उसको आपने सॉल्व किया, कुछ इसके रूट्स फाइंड आउट करे। अब रूट फाइंड आउट करने के बाद आपके पास सपोज कीजिए जो ये रूट है, सपोज एक्स जो है वो आपका क्या क्या हो सकता है, और रियल हो सकता है। अब रियल में भी आपके पास दो इक्वल हो सकते हैं या फिर डिस्टिंक्ट हो, हो सकते हैं, ठीक है। फिर आपका कॉम्प्लेक्स हो सकता है, कॉम्प्लेक्स में भी आपका suppose a plus iota b type, a हमें पता है कॉम्प्लेक्स हमेशा कॉन्जुगेट में आते हैं, तो a plus minus iota b इस टाइप के हो सकते हैं। तो इस टाइप से आपके पास दो पॉसिबिलिटी हो गई, ठीक है। ओके, तो सपोज करिए अगर मेरे पास एन डिग्री का पॉलिनोमियल है और उसको जो मेरे रूट आ रहे हैं उसको मैं कुछ लेमडा आई नाम दे रही हूँ, ठीक है। तो जैसे lambda one, lambda two, lambda three इस टाइप से नाम दे रही हूँ, ठीक है। तो यहाँ से जैसे अगर हम रूट देखना चाहेंगे तो सबसे पहले एक लीनियर का हम लोग देखते हैं, वहाँ से हमें थोड़ा आइडिया हो जाएगा तो हम एन डिग्री की तरफ मूव करेंगे। तो सपोज करो मेरे पास सिर्फ ऐसे है d y by d x minus y equal to zero, okay. So इसको मैं क्या मान रही थी, डी मान रही थी, ठीक है। तो डी माइनस यहाँ पे कुछ लेमडा वन रख लेती हूँ मैं, तो d minus lambda one equal to zero, okay, इस टाइप से। तो यहाँ से सिंपली एक्स अगर आप डी को देखें तो डी आपका क्या हो रहा था, d by d y by d x है ना, इक्वल टू आपका लेमडा वन वाई। तो यहाँ से अगर आप इसको इंटीग्रेट करके इसका सॉल्यूशन निकालेंगे तो आपका ये कुछ इस टाइप से आएगा, y c e to the power lambda one x, ठीक है। ये तो आप नॉर्मली निकाल सकते हैं कि इसको अगर आप d y by lambda one y लिखेंगे इक्वल टू डी एक्स, ठीक है। तो वन अपॉन लेमडा वन इधर से हो गया और डी वाई बाई वाई का जो हो गया आपका लोग वाई हो गया और डी एक्स का एक्स हो गया, इंटीग्रेशन से अगर आप लोग करेंगे, ठीक है। तो यहाँ से आपका ये सॉल्यूशन आ जाएगा y equal to c e to the power lambda one x, okay. और अब हमारे पास अगर ये एक पॉलिनोमियल इक्वेशन है सो हम इसको फैक्टर कर सकते हैं। ऑब्वियस है कि रूट्स फाइंड आउट करेंगे तो जो रूट होंगे, जैसे सपोज मैं इन रूट्स को lambda one, lambda two, lambda three नाम दे रही हूँ, तो इस इक्वेशन को मैं x minus lambda one, x minus lambda two, x minus lambda three इस टाइप से फैक्टर कर सकती हूँ, ठीक है। तो जो फैक्टर करेंगे आप लोग तो x आप नॉर्मली d को ही आ, मतलब x की वैल्यू पुट कर रहे हैं, सो ये d minus lambda one, d minus lambda two इस टाइप से हो जाएगा। तो ये जो आपने ये किया है इस वाले फॉर्मूला से सबका जो सॉल्यूशन आएगा वो आपका जैसे लेमडा वन के लिए आया, इसी टाइप से सी, इसको कुछ सी वन नाम दे दीजिए, तो फिर y equal to c two e to the power lambda two x आ जाएगा, है ना। इसी टाइप से आपके सारे सॉल्यूशंस आ जाएंगे। और एक आपका ये तो सारे सॉल्यूशंस आ गए अलग अलग। अब एक आपका आता है principle of superimposition, principle of superimposition, ठीक है। तो ये क्या कहता है कि अगर आपके पास y, y n, sorry, y one, y two, y n, ये आपके पास अगर सॉल्यूशंस हैं तो इनका जो लीनियर कॉम्बिनेशन होगा y equal to c one y one plus c two y two plus c n plus c n y n, ये भी आपका इसका एक सोल्यूशन हो जाएगा, ठीक है। ओके, सो अब यहाँ से आपका ये हमें पता चल गया कि अगर आपके पास ऐसे सॉल्यूशन आ रहे हैं तो ये आपका सॉल्यूशन हो जाएगा। तो अगर इन सबको अगर हम कंबाइन करते हैं तो आपका क्या हो जाएगा, सी वन वाई वन आप एक आपका सॉल्यूशन ये आया है c one e to the power lambda one x plus c two e to the power lambda two x, इसी टाइप से ये आपका एक सॉल्यूशन हो जाएगा। अब यहाँ पे आपका केस अराइज होगा कि ये जो lambda one lambda two lambda three है ये आपके रियल आ रहे हैं, कॉम्प्लेक्स आ रहे हैं, रियल में इक्वल आ रहे हैं, डिस्टिंक्ट आ रहे हैं, ठीक है। ओके, सो इसको एक बार पूरा रब करके हम लोग देख लेते हैं, एक, आ, आ, पूरा एक टेबल वाइज बना लेते हैं। ओके, तो सपोज पहला आपके पास है रियल रूट, रियल रूट, ठीक है। अब इसमें फर्स्ट हमने मान लिया कि डिस्टिंक्ट मान लिया, सपोज डिस्टिंक्ट है, ठीक है, डिस्टिंक्ट है तो डिस्टिंक्ट में आपका रूट को मैं मान रही हूँ lambda one, lambda two, lambda n. Okay, so distinct में आपका सॉल्यूशन अभी जो हमने किया वही हो जाएगा, y equal to c one e to the power lambda x, c two e to the power lambda two x dot dot c n e to the power lambda n x, ठीक है। ओके, अब सेकेंड अगर आपका रियल आ जाता है, सॉरी इक्वल आ जाता है, ठीक है, अगर आपके जो सॉल्यूशन जो रूट्स हैं वो इक्वल आ जाते हैं तो इक्वल में जैसे अगर लैम्डा वन लैम्डा टू भी आपका लैम्डा वन के बराबर हो और लैम्डा थ्री भी लैम्डा वन के बराबर हो, ठीक है, बाकी के सारे डिस्टिंक्ट है। सपोज यहाँ से लैम्डा टू ऐसे चलता जा रहा है, ओके, लैम्डा एन कुछ आ रहा है, तो ये आपके तीन रियल रूट्स आ गए। तो अब इसका सॉल्यूशन कैसे हो जाएगा, इसका सॉल्यूशन हो जाएगा y equal to c one, अब देखिए तीन है इक्वल रूट्स तो आपके पास तीन कांस्टेंट पहले कर लीजिए, c one c two c three. Okay, अब यहाँ पे सी वन के साथ वन, सी टू के साथ में एक्स, सी थ्री के साथ में एक्स स्क्वायर, ओके, और इसके साथ में e to the power lambda one x. बाकी के सारे आपके डिस्टिंक्ट है तो डिस्टिंक्ट वाला ही लग जाएगा। अब सी थ्री यहाँ पे हो गया तो सी फोर मैं यहाँ पे बोल सकती हूँ ई लैम्डा टू एक्स, ठीक है, इस टाइप से। अब अगर यहाँ पे तो तीन थे, सपोज मैं एन मान लेती हूँ कि मेरे पास जो एन है वो सारे के सारे आपके पास रिपीटेड रूट है, मतलब इक्वल रूट है, तो आप क्या करेंगे, पहले इस टाइप से जितने रिपीटेड रूट्स हैं उतने कांस्टेंट लिख लीजिए। सपोज मैंने एन मान लिए हैं, अब यहाँ पे शुरू कीजिए वन एक्स एक्स स्क्वायर, ऐसे एक्स की पावर कर दीजिए एक्स एन माइनस वन। इसको आप सिंपली इस टाइप से कर सकते हैं c n x to the power n minus one का समेशन, ठीक है। तो एन इक्वल टू अगर हम वन से पुट करेंगे तो आपका सी वन आ जाएगा, x n equal to two put करेंगे तो सी टू एक्स आ जाएगा, इस टाइप से आपका आ जाएगा, ठीक है। Summation of this into आपका जो ई टू द पावर जो भी सारा है तो मैं इसको एक लैम्डा ही मान ले रही हूँ, e to the power lambda x, ये आपका इक्वल के केस में सॉल्यूशन हो जाएगा। ओके, अगर कुछ रिपीटेड आ रहे हैं तो रिपीटेड वाले में आप ये वाला रूल फॉलो करेंगे, बाकी जो डिस्टिंक्ट आ गए उनमें डिस्टिंक्ट वाला रूल फॉलो करेंगे। ठीक है, तो ये तो हमारा रियल रूट का केस हुआ। अब अगर हमारे पास कॉम्प्लेक्स आ जाते हैं तो हम लोग कैसे करेंगे, ठीक है, let me rub this. Okay, so इसमें हम क्या करेंगे, आपके पास कॉम्प्लेक्स आ जाता है तो कॉम्प्लेक्स आपका कुछ इस टाइप का होगा, a plus iota b type का। ओके, अब यहाँ पे सपोज कीजिए मैं पहले lambda one equal to a plus iota b हो गया, और इन केस ये ए प्लस माइनस दोनों ही होगा, है ना। बाकी सपोज कीजिए मैंने लैम्डा टू लैम्डा थ्री बाकी सारे आपके रियल आ रहे हैं, फिलहाल हम इसी पे ध्यान देते हैं a plus minus iota b जो है। तो इसका आपका सोल्यूशन क्या हो जाएगा, y इक्वल टू ये जो आपका रियल पार्ट है इसका, इसको तो आप e की पावर लिखिए, e to the power a x. अब सी वन ये जो इमेजिनरी पार्ट है इसमें कोस और साइन के साथ लगा दीजिए, cos b x plus c two sine b x, बस। और ये तो आपके रियल थे तो आपका ये इसी टाइप से हो जाएगा, सी टू आ गया है तो सी थ्री इसको ले सकते हैं, a lambda two x dot dot इस टाइप से। ठीक है, तो हमें क्या करना है कि a plus iota b types, तो ये जो रियल पार्ट हो गया इसको हम ई टू द पावर कर देंगे, और जो इमेजिनरी पार्ट होगा उसको कोस और साइन के साथ में ही आ जाएगा। अगर यहाँ पे ये हो गया एक और कुछ अल्फा प्लस आयोटा बी आ जाए इस टाइप से, तो हम क्या करेंगे, ई टू द पावर ये वाला हो गया, अब प्लस में क्या लिखेंगे, e to the power alpha x, इसका रियल पार्ट ब्रैकेट, अब यहाँ तक सी टू तक आ गया था, c three cos beta x plus c four sine beta x, और कुछ नहीं करना है। ओके, अब यहाँ पे अगर आपका ये इमेजिनरी पार्ट जीरो हो गया, ठीक है, तो इमेजिनरी पार्ट जीरो हो गया तो सिर्फ आपके पास क्या आ गया, प्लस माइनस आयोटा बी। ठीक है, सो इसमें आपका ये वाला जो पार्ट है वो गायब हो जाएगा, सिंपली आपका c one cos b x plus c two sine x sine b x, ये वाला सोल्यूशन रह जाएगा। तो ये अकॉर्डिंग टू आपका जो ऐसा भी रूट आता है उसके अकॉर्डिंग आप लोग कर सकते हैं। अब अगर इसमें जैसे रिपीटेड आ जाता है, जैसे a plus minus iota b और a plus minus iota b, ये आपके पास रिपीट कर गए, तो इसमें वही रिपीटेड वाला जो हमने अभी पढ़ा था उसी टाइप से आपको करना है। तो इमेजिनरी को तो आप, सॉरी जो रियल है उसको e to the power a x, okay bracket. अब ये तो आपका रिपीट कर रहा है, तो इसमें हम क्या करेंगे, C one plus C two x, जितनी बार रिपीट कर रहा है, जितनी बार रिपीट करे उतने आपके कांस्टेंट और फिर x की एक पावर कम इसके साथ में, जैसे c2 है तो x की एक पावर कम आपने इसके साथ में ऐड कर दिया, c one c two x, तो पहला cos beta x plus c three plus c four x sine beta x, ठीक है। अब ये जितनी बार भी आज जैसे अगर ये तीन बार रिपीट कर रहा है तो इसके साथ c one plus c two x plus c three x square आ जाएगा, सिमिलरली साइन वाले के साथ में आ जाएगा, ठीक है। बेसिकली जो हमने रियल में रिपीटेड के साथ में किया है सेम कंडीशन आपका यहाँ पे है, ओके। और अगर ये आपका, ठीक है, रियल और कॉम्प्लेक्स हमने पढ़ लिया, एक टाइप और बचता है हमारे पास। अगर आपके पास जैसे लेमडा है वो आपका alpha plus minus under root beta आ जाए, है ना, यहाँ पे तो आपका कॉम्प्लेक्स, ये जो कॉम्प्लेक्स आ गया था वो रियल आ गया था, बट इस टाइप का भी तो आ सकता है, जैसे वन प्लस रूट थ्री, है ना, इस टाइप से भी हमारे पास पॉसिबिलिटी है कि आपके पास रूट आ सकता है। तो इस केस में आपका सोल्यूशन क्या होता है, y equal to e to the power alpha x, ठीक है, सिमिलरली जैसे हम कॉम्प्लेक्स में कर रहे थे। अब यहाँ पे जो कोस आ रहा था, कोस साइन आ रहा था, यहाँ पे हाइपरबोलिक आ जाएगा आपका, तो c one cos hyperbolic root beta x plus c two sine hyperbolic root beta x, okay, और कुछ नहीं करना है। तो कॉम्प्लेक्स में आपके पास साइन कोस आएगा, और अगर plus minus under root beta आता है तो हाइपरबोलिक आएगा,
आपको भी आपके पास आपको भी आपका भी है। मीठे।
ओके। बस यही तीन केस थे और इन्हीं से हम सॉल्यूशन इसका फाइंड आउट कर सकते हैं, ओके। सो एक एग्जांपल हम लोग देखते हैं, वहाँ से आपको ज़्यादा क्लियर हो जाएगा। सो, इसका एक सिंपल सा एग्जांपल हम लोग ले लेते हैं। हम्म, कोई एक इसका एग्जांपल हम लोग लेंगे तो जैसे हमने ले लिया डी स्क्वायर प्लस वन, इस टाइप से आपको ये भी दे सकता है डायरेक्टली, या फिर आपको डी टू वाई अपॉन में डी एक्स स्क्वायर प्लस में वाई इक्वल टू जीरो, ये भी दे सकता है और ये भी दे सकता है, कोई भी क्वेश्चन दे सकता है आपको, ठीक है। तो अब इसको हमें सॉल्यूशन फाइंड आउट करना है, तो हमें पता है कि अगर इसको देखें तो ये लीनियर हो रहा है आपका, लीनियर ODE हो रहा है, ठीक है, टू डिग्री का, सॉरी टू ऑर्डर का, है ना, ओके। तो हमें पता है कि यहाँ पे आपको देखना है और सीधा इसका ऑक्सिलरी इक्वेशन लिखना है, तो इसका ऑक्सिलरी इक्वेशन आपका क्या हो जाएगा, x square plus one equal to zero. यहाँ से आप एक्स की वैल्यूज फाइंड आउट कर लीजिए, तो एक्स की वैल्यू यहाँ पे प्लस माइनस आयोटा आ जाएगा, है ना, ओके। अब हमारे पास ये क्या रूट आ गए, कॉम्प्लेक्स आ गए। कॉम्प्लेक्स में के केस में आपका सोल्यूशन क्या होता है, y e to the power a x पर ए अपना यहाँ पे जीरो ही क्योंकि प्योरली इमेजिनरी है, तो सीधा हम c one cos अब यहाँ पे आपके पास आई के साथ में वन है, ठीक है। आपका जो अगर हम alpha plus minus iota beta लिखते हैं तो यहाँ पे जो बीटा की वैल्यू है वो वन आ रही है, ठीक है। तो cos x plus c two sine x, ये आपका सोल्यूशन हो जाएगा बस, और इससे ज़्यादा कुछ नहीं करना है, आपका आंसर डन हो गया, ठीक है। तो ये आपका होमोजीनियस के केस में था, जब आपके पास समथिंग एनथ ऑर्डर जो आपके पास Linear Differential Equation दिया है इक्वल टू जीरो दिया गया है, तब हमारा ये केस हो रहा था, ठीक है। सो अब अगर आपके पास Particular Integral की कब बात करेंगे, अगर आपके पास में एनथ ऑर्डर पी आई की nth order linear differential equation equal to something f x दे रखा है जो कि आपका नॉन जीरो हो, ये जो एफ एक्स है वो नॉन जीरो हो, उस केस में आपका जो सोल्यूशन हो जाएगा वो y c plus y p हो जाएगा, है ना। और ये जो सोल्यूशन हम लोग निकाल रहे हैं, जो होमोजीनियस का जो सोल्यूशन निकाल रहे हैं वो आपका वाई सी होता है, ठीक है। तो इसका जो सोल्यूशन निकलता है वो आपका एक तो इस जो एनथ ऑर्डर जो आपके पास दे रखी है Linear Differential Equation, इसको जीरो के इक्वल पुट करते हैं और प्लस में इसका Particular Integral निकालते हैं। तो इसको कंबाइन करने पे जो सोल्यूशन आता है वो आपका इस नॉन होमोजीनियस जो Linear Differential Equation है इसका सोल्यूशन हो जाता है। ओके, अब अब बात आती है कि वाई पी कैसे निकालते हैं, ठीक है। तो वाई पी निकालने के में कुछ ज़्यादा एफर्ट नहीं डालने पड़ते, इसके लिए एक बार हम लोग देखते हैं पी आई, इसको मैं इन शॉर्ट पी आई लिख रही हूँ। तो जो ये हम लोग लिख रहे थे suppose d n plus a n minus one d n minus one, है ना, इस टाइप से जो हम इसको डिफाइन कर रहे थे, इसको सपोज कुछ ए नोट नाम दे दीजिए, y equal to f of x। इसको मैं फंक्शन ऑफ d लिख सकती हूँ, कोई प्रॉब्लम नहीं है, इक्वल टू एफ एक्स, ठीक है। अब इसका जो Particular Integral आपका होता है वो होता है, इसको हम वाई पी से भी डिनोट करते हैं, वन अपॉन में f of d of f x, ठीक है। ये होता है जो जनरल फॉर्म होती है। तो एफ ऑफ डी आपका ये वाला हो जाएगा और जिस फंक्शन ये जो आपके पास इक्वल टू एफ एक्स दिया होता है वो एफ एक्स आ जाता है, ठीक है। अब आप यहाँ पे इस चीज़ को ये कंफ्यूज नहीं हो सकते हैं कि ये आपका एफ एक्स अपॉन में एफ डी है या फिर इसको आप f x into one upon f d इस टाइप से ट्रीट नहीं कर सकते हैं, ठीक है। ये दोनों चीज़ गलत है क्योंकि यहाँ पे जो एफ डी है ये आपका एक ऑपरेटर है, एक वैल्यू नहीं है, ये एक ऑपरेटर की तरह काम करता है। इसको हम ऑपरेट करेंगे इस एफ एक्स पे, ठीक है। अब आपके पास ये एफ एक्स है, ये कुछ भी हो सकता है। एफ एक्स आपका कोस हो सकता है, साइन हो सकता है, सिंपली एक्स की समथिंग पावर हो सकता है, ई टू द पावर कुछ कांस्टेंट टाइम्स एक्स हो सकता है, या फिर इमेजिनरी हो सकता है e to the power at iota x, something कुछ भी हो सकता है, इनका कॉम्बिनेशन हो सकता है किसी का भी, है ना। तो एफ एक्स कुछ भी हो सकता है। तो अब ये जिस हिसाब से आपका एफ एक्स आपको गिवन होगा उस हिसाब से हम इसका जो Particular Integral है वो फाइंड आउट करेंगे। तो इसके लिए हम फटाफट दो तीन फॉर्मूलाज होते हैं वो देख लेते हैं, वहीं से आपका काम बन जाएगा। सो, अगर आपके पास एफ एक्स जो है, फर्स्ट आपका जो केस है एफ एक्स अगर आपके पास में दे रखा है e to the power alpha x, तो आपके पास क्या होगा, y p equal to one upon f d of e to the power alpha x, ठीक है। तो अब इस केस में आपको क्या करना पड़ेगा, कुछ नहीं करना है, डी की जगह ए रिप्लेस कर दीजिए, f of a sorry alpha e to the power alpha x. जो एक्स के साथ में जो कांस्टेंट है उस कांस्टेंट को डी की जगह आप यहाँ पे पुट कर दीजिए और जो वैल्यू आएगी one upon f f of alpha into e to the power alpha x, यही आपका Particular Integral हो जाएगा। बट यहाँ पे आपका जो एफ ऑफ अल्फा है वो नॉन जीरो होना चाहिए, ओके। बट अगर आपके पास ये जीरो हो गया तो तो क्या करेंगे आप, अगर आपके पास if f of alpha equal to zero then क्या करेंगे, एक्स अपॉन में एफ डैश अल्फा, ठीक है, क्या करेंगे इसका एक डेरिवेटिव कर देंगे, फिर अल्फा पुट करके देखेंगे और एक्स से मल्टीप्लाई कर देंगे। यहाँ पे भी आपका एफ डैश ऑफ अल्फा जो है वो नॉन जीरो होना चाहिए, ठीक है। अगर इनकेस फिर से जीरो आ जाता है तो इसका एक्स स्क्वायर कर दीजिए और इसका एक और डेरिवेटिव कर दीजिए, ठीक है। इस टाइप से जब तक आपका ये नॉन जीरो नहीं आ जाता है तब तक आप एक्स की पावर से मल्टीप्लाई करते रहिए और नीचे उतनी बार डेरिवेटिव करते रहिए, और आखिरी में जब आपके पास नॉन जीरो वैल्यू आ जाती है तो वहाँ पे स्टॉप कर देंगे, ठीक है। तो ये आपका केस हुआ e to the power alpha x का। अब अगर आपके पास सेकेंड है कि आपका जो एफ एक्स है वो आपका साइन ऑफ अल्फा एक्स या फिर कोस ऑफ अल्फा एक्स आ जाता है, तब क्या करेंगे, तो आपके पास क्या करना है, आपको जो वाई पी होगा आपका ये आपका होगा, ठीक है। सपोज मैंने साइन ऑफ अल्फा एक्स ही लेके चल रही हूँ, इसमें आप क्या करेंगे, जो डी स्क्वायर है डी स्क्वायर को रिप्लेस करेंगे माइनस ऑफ अल्फा स्क्वायर से। ई वाले में हम सीधे अल्फा से रिप्लेस कर रहे थे, साइन या कोस के केस में हम डी स्क्वायर को माइनस अल्फा स्क्वायर से रिप्लेस करेंगे, ठीक है। तो आपका ये हो जाएगा f of minus alpha square sine of alpha x, ठीक है। अब यहाँ पे भी ये आपका नॉन जीरो होना चाहिए, ठीक है। अगर जीरो आता है तो फिर वही वाला हमें e to the power alpha x में जो कर रहे थे एक्स से मल्टीप्लाई डेरिवेटिव, तो एक्स की पावर से आप मल्टीप्लाई करते रहिए और इसका डेरिवेटिव करते रहिए जब तक आपका नॉन जीरो नहीं आ जाता है, ठीक है। ओके, तो आपका ई का हो गया, साइन का हो गया, कोस का हो गया। अब सिंपली अगर एक्स की पावर का आता है, सपोज कीजिए आपको जो एफ एक्स दे दिया है वो समथिंग एक्स की पावर एन दे दिया है, ठीक है। तो इसमें आप क्या करेंगे, आ, आप इसको जैसे वन अपॉन एफ डी दे दिया है, है ना, एक एक आप ये भी देख सकते हैं, अगर सिंपली डी है और समथिंग यहाँ पे एफ ऑफ एक्स है तो इसको आप इंटीग्रेशन ऑफ एफ एक्स भी लिख सकते हैं, ठीक है। तो इसी टाइप से आप इसमें कोई डायरेक्ट फॉर्मूला तो है नहीं, तो आप इसको देख सकते हैं कि यहाँ पे आपका जो ये ऑपरेटर जो एफ ऑफ डी आ रहा है वो किस टाइप से आ रहा है, है ना। या फिर इसमें आप क्या कर सकते हैं, जो सबसे हाईएस्ट पावर है उसको कॉमन ले लीजिए, तो उसको कॉमन लेंगे तो वन प्लस समथिंग बन जाएगा, ठीक है। और यहाँ से हम वन प्लस एक्स इनवर्स या वन माइनस एक्स इनवर्स इस टाइप के जो फॉर्मूला है उस वाले से काम कर सकते हैं। तो जैसे यहाँ पे सपोज वन कुछ आपका डी स्क्वेयर प्लस डी ही दे रखा हो, तो आप इसमें क्या करेंगे, डी स्क्वेयर कॉमन ले लिया, यहाँ पे वन बच गया प्लस वन अपॉन डी बच गया, है ना। तो अब ये आपका क्या हो जाएगा, one upon D square one plus one upon D का इनवर्स। तो इसको आप जब फॉर्मूला को इसको आप एक्सपेंड करेंगे तो आपका ये वन प्लस प्लस वाले में प्लस माइनस वन आता है, है ना। तो one minus one upon D plus one upon D square इस टाइप से। अब इसका आप एक बार इंटीग्रेट, डी स्क्वेयर का मतलब दो बार इंटीग्रेट, तो इस टाइप से आप लोग कर सकते हो, ठीक है। तो सिंपली जब एक्स की पावर आती है तो आप इसमें हाईएस्ट पावर कॉमन ले लें और वन प्लस प्लस या माइनस समथिंग वाला जो फॉर्म बनेगा, और फिर इन दोनों फॉर्मूला से आप इसको एक्सपेंड करके इजीली फाइंड आउट कर सकते हो, ओके। अब इसमें एक और आपका रहता है, वो कौन सा फॉर्म है, अगर आपके पास में एफ एक्स जो है वो आपको दे रखा है e to the power alpha x into something power of into something function of x, तब हम क्या करेंगे, इसका जो वाई पी होगा वो आपका हो जाएगा e to the power alpha x. अब क्या करिए, एफ ऑफ जो डी था उसको डी प्लस अल्फा से रिप्लेस कर दीजिए। F E of alpha x है तो यहाँ पे जो डी था उसको डी प्लस अल्फा से रिप्लेस करके और ये जो वी एक्स है इसका Particular Integral निकाल दीजिए, ठीक है। अब वी एक्स आपका कोस हो सकता है, साइन हो सकता है, एक्स की पावर हो सकता है, तो, तो उन सब का हमने कर लिया है कि उन सबको कैसे निकालते हैं, ठीक है। और ठीक है, इतना ही है। अब इसके कुछ आप एग्जांपल्स कर सकते हो, जैसे ओके मैं एक एग्जांपल आपको करवा देती हूँ सिंपल सा, जैसे कि अगर हम एक कोई एग्जांपल लें, जैसे हम x की पावर का एक एग्जांपल लेते हैं, तो हमने जैसे आपको दे दिया d cube minus d square minus six d y equal to x square, ठीक है। तो सबसे पहले तो इसका सॉल्यूशन फाइंड आउट करने के लिए आप वाई सी निकालेंगे, तो वाई सी कैसे निकालेंगे इसके आप रूट्स फाइंड आउट कीजिए, और फिर जो हमने मेथड्स डिस्कस किए हैं कि इसके डिफरेंट डिफरेंट केसेस, उनमें से आप अप्लाई करके इसका वाई सी निकाल सकते हैं, ठीक है। अब वाई पी निकालने के लिए क्या करेंगे आप, one upon d cube minus d square minus six d x square. अब यहाँ पे एक्स की पावर है, तो हमने क्या किया था कि हमें वन प्लस समथिंग का वो बनाना है, ठीक है। तो वन प्लस समथिंग बनाने के लिए आप इसमें डी क्यूब कॉमन ले सकते हैं, डी स्क्वायर या सिक्स डी, कुछ भी कॉमन ले सकते हैं। तो अगर हम यहाँ पे देख पा रहे हैं कि अगर एक्स स्क्वायर का इंटीग्रेशन करेंगे ज़्यादा बार तो ये तो बढ़ता जाएगा, बट अगर इसको डिफ्रेंशिएट करेंगे तो ये जो है आफ्टर सम टर्म्स ये आपका ज़ीरो बन जाएगा। तो अगर इसमें हम छोटी पावर कॉमन लेते हैं, है ना, तो आपका देखते हैं एक बार, अगर मैं सिक्स डी को कॉमन ले लेती हूँ, six d in fact minus six d लेंगे तब ये आपका वन अपॉन यहाँ पे तो वन हो गया, ठीक है। अब यहाँ पे ये क्या चीज़ बन गया, माइनस कॉमन लिया है तो one plus d by six minus d square by six, ठीक है, ये कॉमन बन गया। तो इसमें अब क्या होगा कि जो इसमें जब हम ऊपर जाके इसको एक्सपेंड करेंगे one plus d by six minus d square by six, इसका इन्वर्स आएगा। तो इसका जब एक्सपेंड करेंगे तो आपका ये डी की पावर्स आएंगी, तो डी की पावर्स का मतलब है इसको डेरिवेटिव करना, और डी की आप देख सकते हो कि एक्स स्क्वायर को आप दो बार डिफ्रेंशिएट तीसरी बार करेंगे तो आपका जीरो देने लगेगा, तो यहाँ से आपको जो इजी पड़ जाएगा। और अगर हम इसमें डी क्यूब कॉमन लेते हैं तब आपका क्या हो जाता है, ये वन माइनस यहाँ पे one upon d minus six upon d square, ठीक है, यही हो जाता आपका वन प्लस अगर लेंगे, सॉरी माइनस अगर हमने कॉमन लिया तो ये चीज़ बन गया, ठीक है। तो इसमें आपका जब इसको एक्सपेंड करते हैं तो ये वन अपॉन डी की पावर्स आती है, तो वन अपॉन डी की पावर्स का मतलब इसको इंटीग्रेट करना, और इंटीग्रेट करने पे आपका ये इंक्रीज होते जाता है एक्स की पावर्स, तो आपको थोड़ा डिफिकल्टी हो सकती थी। सो, आप लोग यहाँ पे स्मार्ट वर्क करो और देखो कि आपको कहाँ से शॉर्ट तरीके से आपका काम बन रहा है, ठीक है। तो इसी टाइप से क्वेश्चंस आपके आते हैं, तो कई में डायरेक्ट आपसे Particular Integral पूछ लेता है, कई बार आपसे पूछता है कि इसका सोल्यूशन क्या होगा, है ना। सो, अभी हमने यहाँ पे जो linear differential equation, linear ordinary differential equation with constant coefficient, homogeneous और नॉन होमोजीनियस दोनों का सॉल्यूशन डिस्कस कर दिया है।
ठीक है, तो इसको हम यहीं पे ख़त्म करते हैं। नेक्स्ट हम जो डिस्कस करेंगे वो रोन्स्किन डिस्कस करेंगे। इससे रिलेटेड हर साल लगभग क्वेश्चन पूछा जाता है आपका CSIR NET में। ये भी एक वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक है, सो इसको हम नेक्स्ट सेशन में करेंगे। आज के लिए इतना ही।